S P C S education channel में स्वागत है मित्रों। आइए आज के टॉपिक है जनजातीय समस्याओं के अंतर्गत ऋणग्रस्तता की समस्या। ठीक है, Problems of indebtedness, ऋणग्रस्तता की समस्या बहुत इंपॉर्टेंट है आगामी होने वाली परीक्षाओं के लिए। आइए टॉपिक की ओर चलते हैं। टॉपिक कहता है भारतीय समाज में अथवा जनजातीय समाज में ऋणग्रस्तता की समस्या उनकी आर्थिक रुग्णता का प्रतीक है। औद्योगिकरण तथा नगरीकरण की प्रक्रिया के परिणाम स्वरूप जनजातीय क्षेत्रों में परिवहन एवं संचार सुविधाओं का प्रसार होने लगा। ठेकेदार तथा महाजनों ने भी अपने आर्थिक उद्देश्य की पूर्ति के लिए जनजातीय क्षेत्रों में प्रवेश करना प्रारंभ कर दिया। ठेकेदार तथा महाजनों ने जनजातीय समाजों में ऋणग्रस्तता का मायाजाल फैलाकर इन भोले भाले जनजातियों का अनेक प्रकार से शोषण करने लगे। जनजातीय समाज में ऋणग्रस्तता की समस्या के पीछे निम्नलिखित कारण को स्पष्ट किया जा सकता है। गरीबी यानी कि निर्धनता, दूसरा है बेरोजगारी, तीसरा है मद्यपान की आदत, आगे है कृषि संबंधी आवश्यकता के लिए लिया गया ऋण, सामाजिक सांस्कृतिक अनुष्ठानों के अवसर पर लिया गया ऋण। ये पांच मुख्य कारण हैं। जनजातियों द्वारा खासकर अपनी कृषि कृषि संबंधी समस्याओं की पूर्ति के लिए स्थानीय गैर आदिवासी लोगों से अथवा किसी निजी स्रोत से ऋण लेते हैं। ऋण देने वाले महाजन अथवा सूदखोर इन भोले भाले जनजातियों को ऋणग्रस्तता का मायाजाल फैलाकर उसे अधिक ब्याज दर पर ऋण देते हैं, जिसे बाद में भुगतान करना उसके लिए एक समस्या बन जाती है। असल में ये महाजन एवं सूदखोर ऐसे अवसरों की तलाश में रहते हैं कि कोई भी जनजातीय सदस्य उनसे ऋण की मांग करे।
जनजातीय लोग खासकर अशिक्षा के कारण आवश्यकता की परिस्थिति में बैंक अथवा सहकारिता से ऋण नहीं ले पाते हैं और वे आसानी से महाजन अथवा सूदखोर के कुचक्र में फंस जाते हैं। कभी-कभी तो किसी असामान्य अथवा प्राकृतिक प्रकोप के कारण भी उन्हें मजबूरीवश महाजन अथवा सूदखोर से ऋण, ऋण लेना पड़ता है। इसके अतिरिक्त जनजातियां अनेक सामाजिक सांस्कृतिक अनुष्ठानों के अवसर पर भी इन महाजनों से ऋण ले लेते हैं। जनजातियों में अनेक सामाजिक सांस्कृतिक अवसरों पर परंपरा के तौर पर निश्चित रूप से शराब का सेवन किया जाता है। संस्कृति संपर्क के प्रभाव के कारण ये जनजातियां दिखावा करने के उद्देश्य से भी सामाजिक सांस्कृतिक अवसरों पर महाजन तथा सूदखोरों से उच्च ब्याज दर पर ऋण लेकर ऋणग्रस्तता के कुचक्र में फंस जाते हैं। महाजन, सूदखोर अथवा साहूकार भी इनकी आवश्यकता को देखते हुए इनकी अशिक्षा एवं अज्ञानता का लाभ उठाकर उसे अधिक ब्याज दर पर ऋण देकर उसे ऋणग्रस्तता के मायाजाल में फंसा देते हैं, ताकि उनका अनुचित रूप से शोषण एवं दोहन किया जा सके। जनजातीय समाज में व्याप्त ऋणग्रस्तता के कारण अनेक समस्याएं उत्पन्न होती हैं, जैसे कि बंधुआ मजदूरी की समस्या, भूमि अलगाव की समस्या, वेश्यावृत्ति की समस्या एवं अन्य। ऋण नहीं चुका पाने की स्थिति में महाजन अथवा सूदखोर उसके भूमि पर जबरन कब्जा कर लेते हैं और उसे बंधुआ मजदूर के रूप में कार्य करने के लिए बाध्य भी करते हैं। ऐसी स्थिति में अनेक जनजातीय महिलाएं अपने भूख को मिटाने के लिए वेश्यावृत्ति जैसी निकृष्ट व्यवसाय को अपनाने के लिए बाध्य हो जाती है। जनजातीय समाज में व्याप्त ऋणग्रस्तता की समस्या के समाधान के लिए निम्नलिखित सुझाव एवं संवैधानिक प्रावधान किए गए हैं। नंबर एक, भारतीय संविधान के पांचवीं अनुसूची के अंतर्गत राज्यपाल को यह अधिकार प्रदान किया गया है कि वह निजी सूदखोरी पर प्रतिबंध लगाने हेतु कानून बना सकती है।
बिहार राज्य का ऋण राहत अधिनियम 1976 के लागू होने से पूर्व में लिए गए सभी प्रकार के कर्ज एवं ब्याज से कर्जदार को मुक्त करता है। देवर आयोग ने भी अपने अनुशंसा में जनजातियों में विद्यमान ऋणग्रस्तता की समस्या पर गंभीर चिंता व्यक्त किया और उसके समाधान के लिए कानून बनाने तथा उसके ठोस क्रियान्वयन की बात कही है। सरकार ने बंधुआ मजदूरी उन्मूलन अधिनियम 1976 को पारित कर उसके लिए कठोर दंड का प्रावधान किया है। साथ ही बंधुआ मजदूरों को 1976 से पूर्व में लिए गए सभी प्रकार के ऋणों से मुक्त भी कर दिया गया है। अगला पॉइंट है, सरकार ने अधिनियम बनाकर वेश्यावृत्ति जैसी समस्याओं को भी नियंत्रित एवं विनियमित करने का काम किया है। अगला पॉइंट है, सरकार को कानून के प्रति जनजातीय लोगों को जागरूक किया जाने की भी आवश्यकता है। अगला पॉइंट है, जनजातियों में शिक्षा का प्रचार प्रसार करने के लिए ठोस कदम उठाया जाना चाहिए। जनजातीय क्षेत्र में ऋण का सुविधा उपलब्ध कराने हेतु सुलभ एवं सरल व्यवस्था का विकास किया जाना चाहिए। बैंक अथवा सहकारिता से ऋण लेने संबंधी प्रक्रिया को सरल बनाया जाना चाहिए। नौवां पॉइंट है, उनके क्षेत्र में सभी प्रकार के कार्य एवं जागरूकता फैलाने के उद्देश्य से किसी एनजीओ की सहायता अथवा सामाजिक कार्यकर्ता का भी सहयोग लिया जाना चाहिए। उपरोक्त विवेचनाओं के आधार पर कहा जा सकता है कि सरकार के इस द्वारा सकारात्मक प्रकार प्रयास तो किए गए हैं, परंतु इस दिशा में और बहुत कुछ किए जाने की आवश्यकता है, ताकि उनके समस्याओं में आशातीत सुधार लाया जा सके और उसे समाज के मुख्य धारा से जोड़ा जा सके। इसके साथ ही क्लास समाप्त होता है मित्रों, धन्यवाद। अगले क्लास में अगले पॉइंट के साथ फिर उपस्थित होंगे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें और कमेंट बॉक्स में जाकर अपनी राय को जरूर लिखें। धन्यवाद।